हाई लेसेश, एक्सलेंसीज, जी 20 के प्रसेदेन के तौर पर भारत आप सभी का हार्विक स्वागत करता है इन समय जिस थान जो हम एकरत्रिक है यहां से कुछी किलोमेटर के फाकें को है लगवर ढाली हजार साल पुराना एक स्टंप लगा हुआ है इस स्टंप पर प्राक्रित भाषा में लिखा है हेवन लोकसा हित मुखेती अथर यम नातिजू हेवन अर्था मानव ताका का ल्यान और सुख सदेव सुनिश्वित किया जाए दान हजार साल पहले भारत की भूनी ने यह संदेश पुरे भीश्व को दिया आए इस संदेश को जात इस G20 समीर का हम आरंब करें 21 सदी का यह समय पूरी दुनिया को नई दिशा दिखाने वाला और नई दिशा देने वाला एक महत्वपुन समय है यह वो समय है जब बर्षों पुरानी चुनोतियां हमसे नए समाधान मांग रही है और इसलिए हमें human centric approach के साथ अपने हर दाईत्व को निभाते हुए ही आगे बढ़ना है फ्रेंक्स कोविड 19 के बाद विश्व में एक बहुत बड़ा संकट विश्वास के अभाव का आया है युद्ध ने इस trust deficit को और गहरा किया है जब हम कोविड को हरा सकते हैं तो हम आपसी विश्वास पर आए इस संकट पर भी विजय प्राप्त कर सकते हैं आज जी 20 के प्रसिडेंट के तोर पर भारत पूरी दुनिया का आवान करता है कि हम मिलकर सबसे पहले इस global trust deficit को एक विश्वास एक भरोसे में बदले जो हम सभी के साथ मिलकर चलने का समय है और इसलिए सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास का मंत्रा हम सभी के लिए एक पत्ध प्रदर्शक बन सकता है वैश्विक अर्थिववस्ता में उथल पुथल हो नौर्थ और साउथ का डिवाइल हो इस्ट और वेश्ट की दुरी हो फूर्ड, फ्यूल और फर्टिलाइजर का मेनेजमेंट हो टर्रिजम और साइबर सिकुरिटी हो हेल्थ, एनरजी और वाटर सिकुरिटी हो वर्तमान के साथ ही आने वाली पीजियों के लिए हमें इन चुनवतियों के ठोज समाधान के तरफ बढ़नाई होगा फ्रेंक्स, भारत की G20 प्रसिजेंसी देश के भीतर और देश के बाहर इंक्लूजन का सबका साथ का प्रतिक बन गई है भारत में ये पीपल्स G20 बन गया करणों भारतिये इस से जुड़े देश के साथ से जादा शहरों में दोसों से जादा अधिक बैठके हुई सबका साथ की भावना से ही भारत ने प्रस्ताव रखा था कि अफ्रिकन यूनियन को G20 की स्थाई सदस्यता दी जाए मेरा विश्वास है कि इस प्रस्ताओं पर हम सब की सहमती है आप सब की सहमती से आगे की कारवाई सुरू करने से पहले मैं अफ्रिकन यूनियन के अध्यक्ष को G20 के स्थाई सदस्यता के रूप में अपना स्थान ग्रहन करने के लिए आमंत्रिक करता हूँ एक्सलिन स्थी झाले समया थे लिए झाले से घिए झाले स्थाओल इसके साथ ही मैं मीडिया के साथियों से भी विनम्रा आग्रा करूँगा कि वे अब हमें समय दें और इस सभागुरू से बाहर जाने का कश्ठ करें